हमारे इंडिया में आपको बहुत सारे स्टेट्स देखने को मिल जाएंगे और उन स्टेट्स में आपको अलग अलग मशहूर सिटीज देखने को मिल जाएगी और हर सिटीज की, हर स्टेट की अपनी अलग खास बात है। यानी कहीं का मिठाई फेमस है तो कहीं का खाना फेमस है, कहीं के कपड़े फेमस है, कहीं का ताला फेमस है, यानी कि वगैरह वगैरह चीजें आपको हमारे इंडिया में देखने को मिल जाएगी। लेकिन इंडिया में एक ऐसी जगह है झारखंड, जिसमें एक जगह है Jamtara. उस जगह की एक ऐसी चीज फेमस है जिसके बारे में आप लोग जान लोगे तो शॉक्ड हो जाओगे और बहुत से लोगों को तो ये पता भी क्योंकि ये बहुत ही फेमस जगह है और जो लोग न्यूज देखते हैं, जो लोग अपडेटेड रहते हैं, उनको पता होगा कि Jamtara क्या है, Jamtara कौन सी जगह है और Jamtara में ऐसा कौन सा क्राइम होता है जिससे सब लोग चाहेंगे बचना। मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे Netflix की एक नई वेब सीरीज जिसका नाम है Jamtara. ये वेब सीरीज बेस्ड एक ऐसे कॉन्सेप्ट है जिसके ऊपर शो क्या मतलब एक फिल्म बन जानी चाहिए थी बहुत साल पहले, क्योंकि ये क्राइम है, ये आज का नहीं, ये बहुत सालों पहले से शुरू है और जब से ये शुरू है तब से काफी लोग इसमें फंस चुके हैं और तकरीबन ये लोग ने आज तक के पंद्रह करोड़ से भी ज्यादा ये लोग लोगों से पैसा ऐड चुके हैं, या, या तो आप कह सकते हैं कि फ्रॉड कर चुके हैं लोगों के साथ, वो भी इंडिया के लोगों के साथ। मोस्टली क्या होता है हमारे इंडिया में एक प्रॉब्लम है कि जो गरीब लोग हैं, जो गरीब तबके से आते हैं, वो लोग हमेशा अपने जो भी पैसा जमा करते हैं उससे बहुत उनको डर रहता है कि मतलब वो पैसा सेफ रहे, क्योंकि हमारे इंडिया में कैसा बहुत सी फैमिली होती है जिनके बहुत सारे बच्चे होते हैं, तो कुछ लोग अपनी शादी के लिए पैसा जमा करते हैं, कुछ लोग रिटायरमेंट के लिए जमा करते हैं। यहाँ पे सैलरीज तो इतनी है नहीं और खर्चे ज्यादा है, तो लोग सोचते हैं कि बैंक में जमा करें। लेकिन ऐसे में क्या होता है, अगर आपको कोई कॉल करे कि हम आपके बैंक से बात करें, आपका ए टी एम कार्ड बंद हो चुका है, आपको इसको वापस चालू करने के लिए आपका ए टी एम पिन या तो फिर आपके कार्ड का नंबर देना पड़ेगा, तो हम लोग डर के मारे, क्योंकि हम लोग पैसे से इतना प्यार करते हैं और कौन प्यार नहीं करेगा पैसे से, क्योंकि इतनी मेहनत से पैसा कमाते हैं और हम लोग नहीं चाहते कि ये पैसा हमारा अपने हाथ से चले जाए या किसी तरह से हम उस पैसे को निकाल नहीं पाए। तो हम लोग डर के मारे क्या करते हैं, कभी कभी जब हमको कॉल आता है तो हम अपना कार्ड नंबर दे देते या पिन नंबर देते हैं, तो उसका फायदा इन जैसे फ्रॉड लोग उठाते हैं। और ये जो फ्रॉड थे सबसे ज्यादा आपको आपको पाए गए थे झारखंड के डिस्ट्रिक्ट Jamtara में, जहां पर मैक्सिमम केसेस हुए। और ये मैं नहीं बोल रहा, ये आपको गूगल पे भी देखने को मिल जाएगा। तकरीबन सिर्फ दो हज़ार उन्नीस में लगभग एक सौ सात लोग अरेस्ट हुए थे इस केस में। और ये सिर्फ दो हज़ार उन्नीस की बात नहीं, ये बहुत सालों से चल रहा है, यानी कि जब से इंटरनेट और जब से मोबाइल आया, जब से इस तरीके के ट्रांजैक्शन होना शुरू हुए, तो उसके बाद ये कुछ ऐसे बेरोजगार लोग थे जो बहुत ही ज्यादा होशियार थे, उन लोगों ने इस तरीके का फ्रॉड यूज किया। इसको बोलते हैं साइबर क्राइम। ये एक ऐसा क्राइम था जो इंडिया में उस टाइम पे किसी ने नहीं किया था और ये Jamtara के लोगों ने शुरू किया था। उसके बाद अलग अलग जगह के लोगों ने भी स्टार्ट कर दिया। लेकिन अब क्या हो गया है कि अब ये लोग सिर्फ कॉल और ईमेल से नहीं, बल्कि अब ये लोग और भी ज्यादा एडवांस हो गए। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैंने कुछ दिन पहले एक न्यूज सुना था, महाराष्ट्र के ठाणे डिस्ट्रिक्ट से एक न्यूज आई थी कि एक इंसान ने अपना जो फर्नीचर है घर का वो ऑनलाइन पे डाला कि भाई मुझे इस फर्नीचर को बेचना है। तो उसके साथ कैसा फ्रॉड हुआ कि सामने वाला एक कस्टमर बनकर उसको कॉल करता है और बोलता है कि सर मैं आपका फर्नीचर खरीदना चाहता हूँ, तो आप अपनी बैंक डिटेल्स दे दो ताकि मैं उस पर अपना मनी वहां पे ट्रांसफर कर दूं। तो वो भाई खुश हो गया कि चलो भाई फर्नीचर बिक जाएगा। तो उसने अपनी सारी बैंक डिटेल उसको दे दी। तो उसने क्या किया, पैसा क्रेडिट नहीं किया बल्कि पैसा डेबिट कर दिया, यानी कि पैसा डालने के बदले उसके लगभग एक लाख रुपए निकाल दिया। ये न्यूज भी आपको इंटरनेट पे मिल जाएगी। तो अब अब जो ये इस तरीके के जो फ्रॉड लोग हैं, अब वो सिर्फ कॉल और ईमेल से आपको बेवकूफ नहीं बनाते, बल्कि अब वो अलग अलग तरीके यूज करते, चाहे वो पेटीएम हो या बहुत सी चीजें हैं जिसके थ्रू अब वो लोग फ्रॉड करते हैं। तो ये जो वेब सीरीज है जिसका नाम है Jamtara, ये बेस है Jamtara के कुछ टीनेजर्स लोगों पर, कुछ नाबालिग लोगों पर जो एक तरीके का साइबर क्राइम करते हैं, यानी कि वो बैंक कर्मचारी बनकर लोगों को कॉल करते हैं और किस तरीके से लोगों से फ्रॉड करते हैं, ये हमें इस शो में बताया। साथ साथ इस शो में ये भी अच्छी चीज बताई कि देखो, पहले मैं हमेशा सोचता था कि यार इस तरीके के क्राइम करने वाले लोग अकेले तो करते होंगे नहीं, इनके पीछे कोई बड़े लोग जरूर होंगे। तो बिल्कुल इस शो में बताया कि Jamtara के पॉलिटिशियंस हो या उधर के जो करप्ट पुलिस वाले, वो इनको मिलकर इनको सपोर्ट करके ये सब क्राइम में उनकी हेल्प करते हैं, ये हमें इस शो में बताया। और लेकिन सब पुलिस वाले ने कुछ ऐसे भी पुलिस वाले जो इनको पकड़ना चाहते हैं, जो इनको किसी भी हाल में रोकना चाहते हैं, जैसे कि इस शो में बताया कि एस पी डॉली वो उनके पीछे पड़ जाते हैं, वो चाहते हैं इनको किसी भी तरीके से रोकना। तो बस आपको इस शो में यही जानने को मिलेगा कि ये जो फ्रॉड लोग थे किस तरीके से अपना नेटवर्क चलाते थे, किस तरीके से लोगों को फंसाते थे, प्लस क्या इनको पुलिस आखिर में पकड़ पाई या नहीं पकड़ पाई और किस तरीके से पकड़ पाई, ये सब कुछ जानने के लिए आपको ये शो देखना पड़ेगा। देखो इस शो के हर एक एपिसोड की लेंथ बताओ तो तेईस से लेकर सत्ताईस मिनट के बीच में, सिर्फ लास्ट का एपिसोड थोड़ा बड़ा है, लेकिन मैं आपको दावे से कह सकता हूँ ये जो सीरीज है बहुत ही लाजवाब तरीके से बनाई गई है। हाँ ये है कि ये बच्चों के लिए बिल्कुल नहीं, क्योंकि इसमें जो गाली गलौज है बहुत ज्यादा है। ये एक्चुअली सिचुएशन की डिमांड भी, क्योंकि जो मोस्टली वो लोग जो क्राइम करते थे वो लोग ज्यादा पढ़े लिखे होते नहीं थे, वो अनपढ़ होते थे, वो बहुत गरीब घराने से होते थे। तो ये सब जो गाली गलौज या जिस तरीके की इसमें बताई गई सिचुएशन वो सब तो लाजमी था ही। तो उस हिसाब से जो शो में बताया गया बहुत ही ब्रिलियंट, बहुत ही अच्छी तरह से बताया गया। और परफॉर्मेंस, मुझे सभी लड़कों का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा लगा, यानी कि यहाँ पे जितने भी आपको एक्टर्स देखने को मिलेंगे सब लोग ने अपने हिस्से का काम बहुत अच्छी तरह से किया। और वेब सीरीज की लेंथ ज्यादा नहीं होने की वजह से वेब सीरीज देखने में भी मजा आती है। और छठा, सातवां और आठवां ये एपिसोड भाई दिल जीत लेते हैं, बहुत मजा आता देखने के लिए। लेकिन स्टार्ट से अच्छी है, लेकिन इसके बाद जो सिक्स सेवेंथ एपिसोड आता ना, वो एपिसोड में जो ट्विस्ट एंड टर्न्स देखने को मिलते हैं ना, वो यार बहुत ही ज्यादा रोचक है, बहुत ही ज्यादा रोंगटे खड़े करता है। मुझे पर्सनली ये सीरीज बहुत अच्छी लगी। मैं बस ये चाहता था मेकर से कि ये जो सीरीज अब आई है इससे पहले आती तो बहुत ज्यादा अच्छा होता, क्योंकि ये जो कॉन्सेप्ट है, ये जो चीज है, सिचुएशन है, क्योंकि जो क्राइम है ये आज का नहीं, ये बहुत सालों से होता है। लेकिन अब वो ये होगा कि ये क्राइम वाले लोग अपडेट हो चुके हैं, यानी कि ये और भी अच्छी तरीके से क्राइम कर रहे हैं, जो कि पकड़ना बहुत मुश्किल है। और इस तरीके से क्राइम से और इस तरीके के क्राइम से मैं तो आप लोगों से इतना बोलूंगा जितना हो सके बचे, समझदारी और होशियारी से काम ले, क्योंकि ये जो सिचुएशन वो लोग क्रिएट करते हैं ना, वो वो सिचुएशन में कोई भी इजीली फंस सकता है। क्योंकि मेरे साथ दो बार ये केस हो चुका है। हालांकि मैं इनके सिचुएशन में फंसा तो नहीं था, लेकिन मैं उस टाइम पे थोड़ा डर जरूर गया था। तो बस भाई इस वीडियो में इतना। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो करें लाइक, चैनल करें सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा आपसे कल किसी नए वीडियो में। टिल then दुआ में याद रखना। मैं हूँ राशिद शेख।